बचपन के खेल वहाँ कहीं बच्चे होंगे। बचपन के खेल वहाँ कहीं बच्चे होंगे, खेल रहे होंगे खेल। मेरा भी मन हुआ बचपन के पास जाने का। मेरा भी मन हुआ बचपन के पास जाने का और खेलने का, बचपन के खेल, लेकिन बचपन मेरे पास नहीं था। मेरा भी मन हुआ बचपन के पास जाने का और खेलने का बचपन के खेल, लेकिन बचपन मेरे पास नहीं था और घर बनाना भी तो नहीं होता बचपन का कोई खेल। ये बहुचर्चित पंक्तियाँ हैं बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी श्री सतीश जायसवाल जी की। वरिष्ठ पत्रकार एवं सुप्रसिद्ध साहित्यकार श्री सतीश जायसवाल जी का जन्म 17 जून सन 1942 को छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में हुआ। आपने वाणिज्य संकाय में स्नातक की परीक्षा उत्तीर्ण की। बख्शी सृजन पीठ छत्तीसगढ़ के अध्यक्ष रह चुके श्री सतीश जायसवाल जी को लगातार दो बार सन उन्नीस सौ चौरानवे और उन्नीस सौ पंचानवे पत्रकारिता का the Statesman award for rural reporting तथा बनमाली कथा सम्मान 2014 में प्राप्त हुआ। इनके अतिरिक्त अन्य अनेक अलंकरणों से अलंकृत हैं श्री सतीश जायसवाल जी। सन उन्नीस सौ चौरानवे में महानदी घाटी के लोक चित्रांकन के जरिए छत्तीसगढ़ की लोक संस्कृति की पहचान पर आपको सम्मानित किया गया। प्रकाशित रचनाओं में कहानी संकलन आपके बहुत प्रसिद्ध हैं, जाने किस बंदरगाह पर, जो सन 1982 में प्रकाशित हुआ। धूप ताप 1990 में प्रकाशित हुआ और कहाँ से कहाँ सन 2000 में प्रकाशित हुआ और नदी नहा रही थी 2006 में प्रकाशित हुआ। तो चार कथा संकलन श्री जायसवाल जी के प्रकाशित हैं, जिसे हिंदी संसार में पर्याप्त दुलार और आदर मिला है। बाल साहित्य बाल साहित्य में भले घर का लड़का 2003 में प्रकाशित हुआ। हाथियों का गुस्सा ये 2008 में प्रकाशित हुआ। इसी तरह से संस्मरण के क्षेत्र में भी जायसवाल जी ने ख्याति अर्जित की है। जैसे कील कांटे कमंद, ये आदिवासी अंचल के रचनात्मक संस्मरण है इसमें, जो 2014 में प्रकाशित हुआ। इसी प्रकार से मोनोग्राफ लेखन में भी आपको पर्याप्त ख्याति मिली है। जैसे मयाराम सुरजन की पत्रकारिता पर केंद्रित मोनोग्राफ 2000 2009 में प्रकाशित हुआ। बहुत आदर के साथ उसे देखा गया, पढ़ा गया। संपादन, बहुत उत्कृष्ट संपादन कविता छत्तीसगढ़ 2010 में जो प्रकाशित हुआ, इसमें छत्तीसगढ़ के शताधिक कवियों की कविताओं का संचयन है। और संपादन के क्षेत्र में आपने छत्तीसगढ़ विधानसभा से प्रकाशित होने वाली विधायन, ये जो पत्रिका है, उसके आप कार्यकारी संपादक हैं। और कुछ ग्रंथ आपके प्रकाशनाधीन हैं, जैसे सूर्य का जलावतरण, ये पूर्वोत्तर राज्यों के यात्रा संस्मरण का है। सांस्कृतिक खोज छत्तीसगढ़ और ओडिशा के सीमावर्ती महानदी तटीय ग्रामीण अंचलों में लोक शैली के ऐसे पारंपरिक भित्ति चित्रों की खोज की जिनसे हमारी साझा कला संस्कृति का पता चलता है। श्री जायसवाल जी इन लोक चित्रों के जरिए महानदी के किनारे बसे ग्रामांचलों में छत्तीसगढ़ की लोक कला संस्कृति की खोज का कार्य विगत तीन दशकों से कर रहे हैं। सन 1980 के दशक में फिल्म सोसाइटी आंदोलन में भी आपने छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व किया। साहित्य लेखन, कला व संस्कृति की खोजपूर्ण जिज्ञासाओं तथा पत्रकारिता में साढ़े चार दशकों से अधिक समय से संलग्न श्री जायसवाल जी अभी भी सारस्वत साधना रत हैं। आपकी जो रचनाएं हैं, ज्ञानो ज्ञानोदय कलकत्ता के जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर के अंक में आपकी प्रथम कहानी प्रकाशित हुई। उसी समय में दिनमान समाचार साप्ताहिक नई दिल्ली में प्रकाशित रिपोर्ट के साथ आपके पत्रकारिता का शुभारंभ होता है। फिर हिंदी दैनिक जनसत्ता, संवेद शिखर, हिंदी दैनिक नवभारत, हाईवे चैनल आदि पत्र पत्रिकाओं एवं धर्मयुग, सारिका, साप्ताहिक हिंदुस्तान, वागर्थ, नई कहानी, हंस, नया ज्ञानोदय, कथादेश, समकालीन भारतीय साहित्य में आपकी रचनाएँ निरंतर प्रकाशित होती रहती हैं। सारस्वत साधना के क्षेत्र में श्री जायसवाल का योगदान बहुआयामी व्यक्तित्व और सार्थक लेखन के लिए जाना जाता है। वे नूतनता के पक्षधर हैं। उनका मानना है कि साहित्यकार मन से होता है, उसके भीतर भावनाएँ, संवेदनाएँ होनी चाहिए, नया दिखने की क्षमता होनी चाहिए, नया समझने की क्षमता होनी चाहिए। बच्चों, आपके पाठ्यक्रम में संकलित गृह प्रवेश कविता हमारे परिवेश में व्यक्ति के एकाकीपन को महसूस करने की संवेदना जगाती है और बताती है कि घर को एक गृहिणी सचमुच घर बना देती है। कविता के अंत में चिड़िया का वापस न जाने के लिए अंतःपुर में आ जाना घर को एक गृहिणी मिल जाने का प्रतीक है। यह रचना प्रतीकात्मक है। आइए हम गृह प्रवेश कविता का प्रथम अंश पढ़ते हैं। पहले लटकाई मैंने, पहले लटकाई मैंने धान की वालियों वाली झालर। पहले लटकाई मैंने धान की वालियों वाली झालर, दरवाजे की चौखट पर फिर भेजा चिड़ियों को न्योता। गृह प्रवेश का विधिवत, फिर भेजा चिड़ियों को न्योता, गृह प्रवेश का विधिवत। चिड़ियों ने भी न्योते को मान दिया। आई, दाना चुगा और लौट गईं। बाहर ही बाहर दरवाजे से वैसे समारोह के बाद जैसे लौटते हैं आमंत्रित अतिथि सभी। कवि ने इस काव्यांश में एकाकी जीवन जीने वाले व्यक्ति के द्वारा अपने एकांत को, सन्नाटे को दूर करने का प्रयत्न करते हुए बताया है। कवि कहते हैं कि मैंने अपने दरवाजे की चौखट पर धान की बालियों वाली झालर लगाकर चिड़ियों को घर में प्रवेश के लिए आमंत्रित किया। चिड़िया भी धान बालियों से आकर्षित होकर दाना चुगने के लिए आईं और दाना चुगकर वापस लौट गईं। कवि का मानना है, कवि का कहना है कि मात्र वही औपचारिकता थी जिसे किसी समारोह के आयोजन पर आमंत्रित मेहमान आते हैं और उसका आनंद उठाकर बाहर से ही विदाई ले लेते हैं। इस अंश में प्रतीकों के माध्यम से कवि ने आज लोगों में बढ़ते बाह्य आडंबर की ओर संकेत किया है कि आज इस भौतिकवादी समाज में मनुष्य अकेला रह गया है। लोगों के बीच की आत्मीयता अब धीरे धीरे समाप्त हो रही है। वे सारे मानव मूल्य, वे सामाजिक मूल्य हमारी जो संस्कृति की विरासत के रूप में थे, वे सब धीरे धीरे समाप्त होने लगे हैं। इस अंश की भाषा सहज, सरल, प्रवाहमयी है। प्रतीक योजना प्रभावी है। अनुप्रास अलंकार, प्रसाद गुण परिलक्षित है और नई कविता मुक्त छंद और यह कविता जो है बिंब प्रधान कविता है, इसमें माधुर्य गुण है। आइए पढ़ते हैं कविता का दूसरा अंश। छूट गया घर सूने का सूना, छूट गया घर सूने का सूना, पहले से भी वीराना, किसी रंग बिरंगे और उमंग भरे मेले से लौटने पर एक आदमी जैसे थका हारा और बिल्कुल अकेला। इस पद्यांश में भी कवि ने अकेले जीवन व्यतीत करते हुए व्यक्ति की पीड़ा का सजीव चित्रांकन किया है। कवि एकाकी जीवन जीते हुए उसने महसूस किया है कि एकाकीपन क्या होता है, उसकी पीड़ा क्या होती है। तो व्यक्ति की पीड़ा का वर्णन करते हुए कहते हैं कि जैसे किसी भीड़ भरे मेले से लौटते हुए व्यक्ति के मन में उसकी रंग बिरंगी स्मृतियाँ और एक उल्लास होता है और जब वह लौट कर आता है तो स्वयं को थका हुआ वह अकेला पाता है। मेले से लौटने पर एक आदमी जैसे थका, हारा, बिल्कुल अकेला, ठीक वैसा ही उसे अपना घर और सूना लगने लगता है। घर का सन्नाटा उसे कचोटता है और अपने एकाकीपन की पीड़ा को और अधिक महसूस करने लगता है, अनुभव करने लगता है। इस काव्यांश में भी जीवन में अकेलेपन की पीड़ा का मार्मिक और सजीव चित्र है। भाषा सहज, सरल, सुबोध है। अब आइए पढ़ते हैं तीसरा अंश। तब लटकाया मैंने एक आईना भीतर, तब लटकाया मैंने एक आईना भीतर अंतःपुर की दीवार पर। आईने के कांच में झांका, तो एक से दो हुआ। आईने के कांच में झांका तो एक से दो हुआ, संतोष हुआ। अपनी ही छाया ने समझाया, सूनापन कुछ तो दूर हुआ। अपनी ही छाया ने समझाया, सूनापन कुछ तो दूर हुआ। ऐसे ही नींद में सपनों का साथ जुड़ जाएगा, धीरे धीरे घर भी घर हो जाएगा। सपनों का साथ जुड़ जाएगा, धीरे धीरे घर भी घर हो जाएगा। कवि ने एकाकीपन से जीवन में जो ठहराव उत्पन्न हुआ है, उस संदर्भ में आगे बता रहा है। अपने अकेलेपन से व्यथित होकर घर की दीवार पर व्यक्ति आईना लगा लेता है और आईने में जब अपना प्रतिबिंब देखता है तो उसे बड़ी संतुष्टि मिलती है। कम से कम एक से दो हुए, घर में कोई दो लोग तो हैं, और वह जब नींद में होता है तो सपने उसके साथी बन जाते हैं, जिससे उसे अकेलेपन की पीड़ा कम प्रतीत होती है। यहाँ पर कवि ने नितांत अकेलेपन से जीवन में आए ठहराव को चित्रित किया है। भाषा सहज सरल है, अकेलेपन की पीड़ा का मार्मिक और सजीव चित्रण है। अब कविता का चौथा अंश देखते हैं। सपने में आवाज दे रही थी चिड़िया, सपने में आवाज दे रही थी चिड़िया, जगा रही थी सुबह सवेरे, आईने पर खट खट जैसे खटखटा रही थी घर का दरवाजा। इस अंश में भी कवि ने पक्षियों के प्रति प्रेम को चित्रित किया है और किस तरह से पक्षी आते हैं और आईने पर, दर्पण पर अपना ही बिंब देखकर खट खट की आवाज़ चोंच मारते हैं, उससे जो ध्वनि निकलती है, ये ध्वन्यात्मकता जो है इस कविता में बहुत महत्वपूर्ण बन पड़ी है। तो अकेलेपन में व्यक्ति जब उनीदा सा उठता है तो आईने में अपने प्रतिबिंब को देख चिड़िया जब है, जो है चोंच मारती है, ऐसा प्रतीत होता है, मानो वे दरवाजा खटखटा रही हैं। अपनी आवाज़ से उसे ऐसा लगता है कि मानो वे जगा रही हैं। अपने अकेलेपन से व्यथित व्यक्ति चिड़ियों में आत्मीयता ढूंढने का प्रयास करता है। इसमें शब्द मैत्री और अनुप्रास अलंकार दर्शनीय है। प्रयोगवादी रचना का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है। हम अंतिम अंश को देखते हैं। किसी अतिथि की तरह बाहर ही बाहर से नहीं लौटी इस बार चिड़िया, अब अंतःपुर में चिड़िया कांच के आईने में अपने को निहारती, श्रृंगार करती और एक घर सजाती, घर धीरे धीरे घर बन रहा था। कवि अकेलेपन से उबरने का उपक्रम करते हुए, व्यक्ति के संघर्ष को चित्रित करते हुए कहता है कि आईने में अपनी प्रतिच्छाया को देख चिड़िया बार बार आईने के पास जाती हैं। आपने भी देखा होगा कि जब चिड़िया कमरे के भीतर घुसती हैं और आईने में जब वो अपना प्रतिबिंब देखती हैं तो उस पर चोंच मारती हैं कि ये कोई दूसरी चिड़िया आ गई है। तो आईने में अपनी प्रतिच्छाया को देखकर चिड़िया बार बार आईने के पास जाती हैं, जिससे घर में व्याप्त सन्नाटा उनकी चहचहाहट से दूर होता है। दाना चुगकर वह बाहर से नहीं लौटती, भीतर तक आती है, जिससे व्यक्ति का अकेलापन दूर होता है। सन्नाटे में चिड़िया आएगी, चहचहाएगी, आवाज़ करेगी और दर्पण पर अपना बिंब देख करके बार बार उसमें चोंच मारेगी। उसे चिड़िया की जो चहचहाहट है तो कवि को घर घर जैसा लगने लगता है। लगता है कि सन्नाटा जो है दूर हो गया और अकेलापन जो है वो समाप्त हो गया। उसे चिड़ियों की चहचहाहट से घर घर जैसा लगने लगता है। उसकी चहल पहल उसे आत्मीयता प्रदान करती है और वह किसी के साथ होने के एहसास से आनंदित व संतुष्ट होता है। इसमें पक्षियों के साथ आत्मीयता का संबंध उजागर हुआ है, अनुप्रासिक छटा दर्शनीय है। बच्चों, प्रश्न यह उठता है कि कवि चिड़ियों को बुलाने के लिए क्या-क्या करता है। तो अभी आपको मैंने बताया कि कवि जो है चिड़ियों को बुलाने के लिए घर के बाहर दरवाजे की चौखट पर धान की बालियों की झालर लटकाता है। अपने छत्तीसगढ़ में आप देखेंगे, ये विशुद्ध छत्तीसगढ़ में ऐसा होता है। और बाहर से ही न चले जाएं, इसलिए अंदर की दीवार पर आईना लगा देता है। दो काम करता है, एक तो दरवाजे की चौखट पर धान की बालियों का झालर और दूसरे भीतर दीवार पर आईना, दर्पण। चिड़ियों के दाना चुगकर लौट जाने पर कवि को कैसा महसूस होता है?
वास्तव में चिड़ियों के दाना चुककर लौट जाने पर कवि और भी पीड़ित हो जाता है, दुखी हो जाता है, व्यथित हो जाता है। वह स्वयं को ठगा सा महसूस करता है। अपने अकेलेपन को दूर करने के उपक्रम में चिड़ियों का बाहर से दाना चुक कर लौट जाना उसे उन अतिथियों के व्यवहार जैसा लगता है, मानो वे औपचारिकता निभाने के लिए ही किसी समारोह में उपस्थित हुए और उसका आनंद उठाकर प्रस्थान कर गए। सूनापन दूर करने के लिए कवि कौन कौन सा उपाय करता है? सूनापन दूर करने के लिए कवि चौखट पर धान की बालियाँ लटकाकर चिड़ियों को आमंत्रित करता है। फिर घर के भीतर दीवार पर आईना लगाता है ताकि चिड़ियों की चहल पहल से उसके घर का सूनापन दूर हो सके, सन्नाटा भंग हो सके। कवि द्वारा घर के आंतरिक भाग में आईना लटकाने का आशय यह था कि वह अपने प्रतिबिंब को देखेगा तो उसे किसी के साथ होने का एहसास होगा, 102 हो जाएगा। लेकिन चिड़ियों के द्वारा अपनी प्रतिच्छाया देखकर बार-बार आने जाने से उसे घर में उनकी चहल पहल से संतुष्टि मिलती है, वो आत्मसंतोष मिलता है। घर धीरे धीरे घर बन रहा था। बहुत मार्मिक पंक्ति है। आखिर कवि ने घर धीरे धीरे घर बन रहा था ऐसा क्यों कहा? घर में चिड़ियों की चहल पहल, चहचहाना घर के सन्नाटे को कम करता है, जिससे कवि को अपने एकाकीपन की पीड़ा जो है वह कम प्रतीत होती है। पक्षियों का ही साथ पाकर अपनी पीड़ा से उबर कर उसमें जीवन के प्रति सकारात्मक विचार आते हैं। कविता में अतिथियों और चिड़ियों में क्या समानताएँ बताई हैं कवि ने? कविता में अतिथियों और चिड़ियों में यह समानता बताई गई है कि दोनों आमंत्रित अतिथियों की भांति मात्र औपचारिकता पूरी करने के हेतु समाज में उपस्थित होते हैं, फिर लौट जाते हैं। गृह प्रवेश का आशय समाज में प्रचलित पारंपरिक गृह प्रवेश से है। इसमें नए घर में प्रवेश करने के पहले कलश वगैरह की स्थापना के साथ पूजा पाठ का विधान होता है, जिससे घर में रहने वाले लोगों का जीवन खुशहाल रहे। कविता में वर्णित गृह प्रवेश का दृश्य हमें कहीं गहरे तक मर्माहत करता है, क्योंकि व्यक्ति जब अपने अकेलेपन से घिरा होता है तो उदासीनता व अवसाद का शिकार होता है।
जीवन के प्रति निराशा उसे और अधिक उदासीन बना देती है। इसीलिए वह चौखट पर धान की बालियों की झालर लगाकर तथा दीवार पर आईना लटकाकर अपने अकेलेपन से उत्पन्न पीड़ा को, उत्पन्न अवसादों से वह मुक्ति का मार्ग ढूंढता है। इसका यह संघर्ष अकेलेपन की व्यथा को व्यक्त करता है। यही इस कविता का प्रतिपाद्य है, संदेश है, उद्देश्य है। अपने आसपास अकेले रह रहे किसी बुजुर्ग महिला व पुरुष को देखकर आप कल्पना कीजिए उन्हें किस तरह की मुश्किलों का सामना अपने दैनिक जीवन में करना पड़ता है। सामाजिक रूप से एक संवेदनशील व्यक्ति के रूप में हमारी क्या भूमिका हो सकती है? आपने इस कविता को पढ़ा। एकाकीपन की पीड़ा कितनी भयंकर होती है उसे आपने महसूसा। अब आप कल्पना करिए कि कोई बुजुर्ग महिला या पुरुष एकाकी जीवन व्यतीत कर रहा है तो उसके लिए यह एकाकी जीवन व्यतीत करना अत्यंत दुष्कर हो जाता है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, स्वभाव से ही उसमें सामुदायिकता का गुण पाया जाता है। लेकिन बदलते परिवेश में, आज के इस भौतिकवादी युग में उसके यह सामाजिक मूल्य धीरे-धीरे अपना अस्तित्व खो रहे हैं। वास्तव में बच्चों को बड़े लाड़ प्यार से पालते हैं, बड़ा करते हैं, उंगली पकड़कर चलना सिखाते हैं, पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, और इसके बाद वही बच्चे माँ-बाप को वृद्धाश्रम की ओर भेज देते हैं। अथवा बाहर अगर वो सेवा में निकल गए, शासकीय सेवा में निकल गए, तो माँ-बाप जो हैं वे अकेले जीवन यापन करते हैं। कवि ने इस कविता के माध्यम से उस अकेलेपन का भी एहसास कराया है। दैनिक जीवन की आवश्यक आवश्यकताओं की पूर्ति करना उनकी व्यवस्था है। सामाजिक रूप से एक संवेदनशील व्यक्ति के रूप में हमारी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। इसका जो शुभारंभ है हमें अपने घर से ही करना होगा। अपने मूल्यों और संस्कृति की ओर हमें वापस लौटना होगा ताकि ऐसी स्थिति का निर्माण ही न हो। और यदि इन परिस्थितियों का सामना करना पड़े तो हमें ऐसी संस्थाओं की सहायता लेनी होगी जो निस्वार्थ भाव से समाज के ऐसे आ, लोगों के साथ जो जुड़ सकें, सम्मानपूर्वक उनका ध्यान रख सकें, उनके आवास, स्वास्थ्य और अन्य आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकें। सामाजिक कार्यों में उनका समायोजन इस तरह हो कि अपने आप को अकेला न समझें, क्योंकि अकेलापन बहुत ही दुखदाई होता है, बहुत ही पीड़ादायक होता है।